Hi friends, welcome to my channel lucky cook. तो आज हम लोग बना रहे garlic juicy chicken. Juicy garlic chicken आप लोग देख पा रहे होंगे कितना ही आसान बना है वीडियो में, आप लोग देख पा रहे होंगे। बहुत ही आसान सा रेसिपी है। आप लोग इस इसके ऊपर लेमन या चाट मसाला डाल के आराम से एंजॉय कर सकते हो। इसको रोटी के साथ या तो पराठा के साथ, नान के साथ आप लोग खाने के लिए पसंद करोगे। ये देखिए चिकन अपना एकदम बढ़िया से पकाया है, आप लोग देख पा रहे होंगे वीडियो में। औसम सा रेसिपी है, सिंपल सा ingridents है। तो चलिए अभी शुरू करते हैं अपना वीडियो को। <clears throat> चलिए इसके लिए मैं लिया हूँ 500 ग्राम चिकन। इसको बहुत ही बढ़िया से वॉश कर लेना दोस्तों। इसके अंदर जितना भी पानी है इसको निचोड़ देना, निचोड़ के फेंक देना। अभी हम लोग इसमें ऐड करते हैं haladi powder, marination करते हैं चिकन को। haladi powder ऐड करने के बाद हम ऐड करते हैं रेड चिली पाउडर। हल्दी और रेड चिली पाउडर ऐड करने के बाद हम ऐड करते हैं salt. Salt के बाद हम ऐड करते हैं ginger garlic paste. और इस इसके लिए हम लेते हैं एक लेमन। लेमन को निचोड़ के लेना। लेमन का फ़ायदा यह है चिकन जो है एकदम अपना सॉफ्ट बनता। तो इन सारे चीज़ों को हम अभी मिला देते हैं कुछ इस तरह से। चिकन को अच्छे से मिलाने के बाद इसे हम रेस्ट देते हैं कम से कम पंद्रह मिनट तक। पंद्रह मिनट तक इसे हम छोड़ देते हैं। तो चलिए अभी अपना शुरू करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। इसके लिए मैं लिया हूँ coriender seed, ये कुछ मसाला मैं भून के लिया हूँ, black pepper, ये देखिए दोस्तों, थोड़ा सा green cardmom, चार पीस green cardmom और लौंग और दालचीनी के टुकड़ा। दोस्तों इन सारे खड़ा मसाला को हम लोग थोड़ा सा पैन में टॉस कर लेते हैं, भून लेते हैं पैन में। देखिए दोस्तों कुछ इस तरह से भून लेना है थोड़ी देर। भूनने के बाद हम इसे अभी पेस्ट मारते हैं। तो मैं एक मिक्सी जार में पेस्ट मारने के लिए लिया हूँ। देखिए दोस्तों इस तरह से आप लोगों को पेस्ट मार लेना है। अभी हम लोग इसमें ऐड करते हैं, इसमें चिल्ली पाउडर ऐड करते हैं। चिल्ली पाउडर ऐड करने के बाद इसमें डालते हैं garlic. पानी नहीं देना दोस्तों, वैसे ही पेस्ट मारना है। जैसे हम लोग जूसी गार्लिक चिकन बना रहे हैं तो ये देखिए दोस्तों इस तरह से कुछ पेस्ट होना चाहिए आप लोगों का मसाला। इसका फ्लेवर तो लाजवाब है, आप लोग बना के ट्राई करिएगा। तो चलिए अभी शुरू करते हैं आपका नेक्स्ट प्रोसेस। तो आप लोगों को एक पैन ले लेना है, उसमें ऐड करना है ऑयल। ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लिया हूँ क्योंकि अपना जो ओनियन है इसमें भुनना चाहिए सही से।
ऑयल गर्म होने के बाद अभी आप लोग ऐड करना है onion slice. onion slice को अच्छे से भुनना है, जैसे कि ये ब्राउन ना हो जाए सही तरह से। तो चलिए अब हम ओनियन को भूनते हैं। ये देखिए दोस्तों, गैस का फ्लेम हाई कर देना है। अब मैं इसमें ऐड करेगा salt. Salt डालने से क्या होता है दोस्तों, ओनियन में जितना भी पानी होता है वो छोड़ देता है और अपना ओनियन जल्दी भुन जाता है। देखिए दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे। तो अभी ओनियन अपना थोड़ा सा पक चुका है और पकना है इसमें। ओनियन को हम लोग ब्राउन होने देना है। देखिए दोस्तों, ओनियन अपना ब्राउन हो चुका है, लेकिन पूरी तरह से नहीं हुआ, इसे और थोड़ा सा ब्राउन होने देना है। ये देखिए दोस्तों, अभी अपना ओनियन ब्राउन हो चुका है, रेडी है। अब हम इसमें ऐड कर सकते हैं अपना चिकन। जो चिकन हम मैरिनेट करके लिए थे इसमें हम ऐड कर देते हैं। इसमें कुछ ज़्यादा मसाला मैं नहीं लिया, या तो कुछ ज़्यादा ginger garlic paste वगैरह कुछ भी नहीं लिया। ओनियन पकाना है, ओनियन को ब्राउन करना है, उसके साथ ऐड कर देंगे चिकन। चिकन अपना जूसी कैसे बनेगा? चिकन में से जितना जूस निकलेगा ना उतना जूसी बनेगा। तो अभी हम ऑयल के साथ, ओनियन के साथ इसको पकाएंगे चिकन को। चिकन इसमें से ही सॉफ्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने लेमन डाला है चिकन में, तो चिकन अपना इसमें से ही सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, चिकन को कुछ इस तरह से भूनना है। आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, धीरे धीरे चिकन पकना शुरू हो चुका है। ऐसे ही आप लोगों को मिलाते रहना है, चिकन छोड़ना नहीं है। अगर चिकन छोड़ोगे तो हम हाई फ्लेम में पका रहे चिकन को तो ये लग सकता है। तो अभी हम लोग गैस को थोड़ा स्लो करके इसको ढक देते हैं, लीड डाल देते हैं। देखिए दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे अपना चिकन पक चुका है और इसमें से जूस निकलना स्टार्ट हो गया है। तो अब हम लोग ऐड करेंगे मसाला, जो पेस्ट करके लिए थे मसाला, वो मसाला अब हम ऐड करते हैं। मसाला ऐड करके आप लोगों को अच्छे से मिलाना है दोस्तों। दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे मसाला ऐड करने के बाद अभी हम लोग इसे सही से मिला लेंगे। गैस को लो फ्लेम में कर लीजिएगा दोस्तों। अभी इस मसाला को सही से मिला लेंगे। मसाला का जितना भी फ्लेवर है चिकन में आने देना है। आप लोगों को मिलाते रहना है चिकन। चिकन में जितना भी जूस था, चिकन ने जूस छोड़ चुका है। अपना चिकन अभी रेडी हो चुका है, बस थोड़ी देर और पकाएंगे, इसके बाद हम इसे एंजॉय करेंगे रोटी या तो परोठा के साथ। ये देखिए दोस्तों, अपना चिकन जो है सही से पक चुका है। अभी अपना मसाला फ्लेवर भी आ चुका है चिकन में। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। अभी मैं लास्ट में डाल रहा हूँ थोड़ा सा curry leaf. Curry leaf आप फ्राई करके भी ले सकते हैं, आप कच्चा भी ले सकते हैं। अभी डाल रहा हूँ मैं coriender leaf. Coriender leaf और curry leaf को दोनों को मिला देते हैं चिकन में। वीडियो में आप लोग देख पा रहे होंगे कितना यम्मी बना है अपना चिकन गार्लिक।
Juicy garlic chicken आप लोग देख पा रहे होंगे वीडियो में। असम सा रेसिपी है, आप लोग सपोर्ट करिए यार, सपोर्ट ही नहीं करते आप लोग, प्लीज़ सपोर्ट करिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए तो मैं दूसरा वीडियो ला सकूँ। आप कमेंट भी करिए आप लोगों को कौन सा रेसिपी चाहिए, मैं उसके ऊपर ही वीडियो बनाने की कोशिश करेगा। Thank you दोस्तों।